तो यहाँ पे देखिए एक्सरसाइज 8.3 का क्वेश्चन नंबर वन से हम शुरुआत करते हैं। यहाँ पे हमें लिखना है, इवैल्यूएट करना है, ठीक है। तो पहला पार्ट देखते हैं, मतलब फाइंड आउट करना है, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे साइन 18 डिग्री बाय कॉस 72 डिग्री, ठीक है। अब इसको ऐसे वाले सम्स को कैसे किया जाए, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, हमने इंट्रोडक्शन पार्ट में भी डिस्कस किया था एक एक्सरसाइज 8.3 का कि साइन को या तो ऐसे वाले टाइप के क्वेश्चंस को क्या करना है, साइन और कॉस दिया हो गया है, है ना, डिनोमिनेटर में और न्यूमरेटर में। साइन को या तो तुम कॉस के टर्म्स में लिखो, नहीं तो कॉस को साइन के टर्म्स में लिखो, ये दोनों चीज कर सकते हो आप, ठीक है। अब देखो पहले मैं क्या करता हूँ, साइन को मैं कॉस के टर्म्स में लिखता हूँ। कैसे लिखूंगा मैं, साइन 18 डिग्री को क्या मैं 90 माइनस 72 लिख सकता हूँ, ठीक है, बाई कॉस 72। तो मैंने जस्ट क्या किया है, मैंने कुछ नहीं किया, 18 को मैंने ऐसे 90 माइनस 72 लिख दिया। अब साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, ये आपने पढ़ा है, साइन 90 माइनस थीटा होता है कॉस थीटा, सिंपल। तो यहाँ पे हो जाएगा कॉस थीटा का वैल्यू क्या है, यहाँ पे थीटा है 72, तो cos 72 by divided by again cos 72 which is equal to cancel हो जाएगा, which is equal to 1, ठीक है। अगर आप एक और देखा जाए तो देखिए, अब मैं क्या करूंगा, साइन 18 को वैसे ही लिख देता हूं, कॉस 70 को, 72 को मैं चेंज कर देता हूं। कॉस 72 को मैं लिखता हूं कॉस 90 माइनस 18, ठीक है। तो क्या हो जाएगा देखिए, साइन 18 तो वैसे ही रहेगा, divided by cos 90 minus theta, ये आपने पढ़ा है, कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा। यहाँ पे साइन थीटा, यहाँ पे क्या है, थीटा है 18, साइन 18, दोनों कैंसिल, आपके पास आंसर अगेन 1। तो आप दोनों मेथड से कर सकते हो, वही मैं बता रहा हूँ, आप किसी एक टर्म्स में लेके आइए। और एक और बात यहाँ पे मैं समझाना चाहता हूँ कि यहाँ पे एक चीज देखिए कि यहाँ पे 72 दिया हुआ है, यहाँ पे भी देखो 72 ही आ रहा है। तो क्वेश्चन को ऐसा बनाया गया है ताकि वो कैंसिल होके 1 मिले, समझ रहे हो ना। देखो यहाँ पे भी देखोगे 18 है, यहाँ पे भी 90 माइनस 18 करने से ऐसे एक फॉर्मेट में दिया गया है। इन दोनों को अगर आप ऐड करोगे 18 और 72 को, तो आपको 90 मिलेगा, समझ रहे हो ना। आगे क्वेश्चन में देखते तभी आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। सेकंड पार्ट में देखिए tan 26 degree by cot 64, ठीक है। यहाँ पे भी देखो इन दोनों को ऐड करने से आपको 90 मिलेगा, वही मैं बताना चाहता था, ठीक है। तो ऐसे टाइप के क्वेश्चन दिया गया। अब देखिए आगे हम बढ़ते हैं, तो इसको हम कैसे किया जाए। देखिए मैंने जैसे कि बताया यहाँ पे tan और कॉट।
क्या है, आप एक के टर्म्स में लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि tan 90 माइनस थीटा करोगे तो कॉट मिलेगा, कॉट 90 माइनस थीटा करोगे तो tan मिलेगा, सिंपल सी बात है। तो तुम आप किसी एक टर्म्स में, ठीक है, मैं दोनों दिखा देता हूँ। देखिए मैं क्या करता हूँ, पहले tan 26 को लिखता हूँ 90 माइनस 26 है तो 64, ठीक है, डिवाइडेड बाय कॉट 64, वो तो वैसे ही रहेगा। tan 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉट होता है, कॉट थीटा, थीटा यहाँ पे 64 है, डिवाइडेड बाय कॉट 64, ठीक है, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ tan 90 माइनस थीटा हम यूज कर रहे हैं formula which is equal to cot theta, theta यहाँ पे 64 है, ठीक है, तो यहाँ पे दोनों कैंसिल, आपको मिलेगा 1। समझ में आ गया होगा ये। नेक्स्ट, अब मैं क्या करता हूँ, tan को वैसे रखता हूँ, tan 26 को न्यूमरेटर को वैसे रखते हैं, डिनोमिनेटर को चेंज करते हैं। कॉट ये 64 है, 64 को आप क्या लिख सकते हो, 90 माइनस 26 लिख सकते हो, है कि नहीं। तो which is equal to tan 26 वैसे ही रहेगा डिवाइडेड बाय, अब देखो कॉट 90 माइनस थीटा, ये भी हमने डिस्कस किया है, कॉट 90 माइनस थीटा क्या होता है, tan theta, तो ये हो जाएगा tan theta का वैल्यू है यहाँ पे 26, दोनों कैंसिल, क्या बचेगा answer 1, so this will be the answer, ठीक है। तो दोनों तरीके से आप कर सकते हो। थर्ड पार्ट पे देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट दे दिया, डिवीजन फॉर्म में नहीं दिया है, सब्ट्रैक्शन फॉर्म में दिया हुआ है। कॉस 48 डिग्री माइनस साइन 42, इधर भी देखोगे अगर 48 प्लस 40, 42 करोगे तो भी 90 आ रहा है, समझ में आ रहा है ना। तो देखिए इसमें भी मैं दो तरीके से बता देता हूँ कि पहला तरीका क्या है, मैं कॉस 48 को मैं लिखता हूँ कॉस 90 माइनस 42, ठीक है, करेक्ट ही है। नेक्स्ट माइनस साइन 42, साइन 42 को वैसे दोनों को एक साथ चेंज नहीं करना, याद रखिए दोनों को एक साथ चेंज करने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो कॉस 90 माइनस थीटा, ये फिर से मैं लिख देता हूँ, कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा, तो यहाँ पे हो जाएगा ये साइन थीटा का वैल्यू यहाँ पे क्या है, forty forty two, forty two minus sine forty two वैसे ही है, तो ये दोनों कैंसिल होके क्या मिलेगा, जीरो, सब्ट्रैक्शन है ना, दोनों कैंसिल होके जीरो मिलेगा। तो ये एक तरीका था। नेक्स्ट, अब मैं क्या करूंगा, कॉस 45 को वैसे रख देता हूं, अब मैं क्या चेंज करूंगा, साइन 42 को, तो मैं लिख सकता हूं साइन 42 को 90 माइनस 48, ठीक है, 90 माइनस 48 करोगे तो 42 ही आएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा cos 48 minus sine 90 minus theta, फिर से साइन 90 माइनस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, कॉस थीटा होता है, यहाँ पे थीटा क्या है 48, तो ये हो जाएगा कॉस 48, तो अगेन कैंसिल होके क्या मिलेगा, जीरो, तो आंसर होगा जीरो।
ठीक है, तो दोनों तरीके से आप कर सकते हो। फोर्थ पार्ट में देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कोसिकेंट 31 माइनस सीकेंट 59। देखो यहाँ पे भी सेम चीज़ 59 और 31 को ऐड करोगे तो 90 आएगा, ठीक है। तो वैसे टाइप के सम्स दिया गया है। यहाँ पे कोसिकेंट, यहाँ पे भी दो तरीका बता देता हूँ आपको। ये चीज़ पता होना चाहिए कि कोसिकेंट 90 माइनस थीटा होता है सीकेंट थीटा, ठीक है, और सीकेंट 90 माइनस थीटा होता है secant 90 minus theta cosecant theta, ठीक है, ये इसको आप याद रखिए। अब देखिए मैं यहाँ पे कोसिकेंट 31 को चेंज करके मैं लिख देता हूँ 90 माइनस 59, ठीक है, माइनस सीकेंट 59। अब कोसिकेंट 90 माइनस थीटा हमने देखा है विच इज सीकेंट थीटा, तो यहाँ पे हो जाएगा सीकेंट क्या होगा थीटा यहाँ पे 59, ये हो गया 59 माइनस सीकेंट 59, तो यहाँ पे दोनों को कैंसिल होके जीरो आएगा, ठीक है। दूसरा तरीका मैं बताता हूँ यहाँ पे कि आप कोसिकेंट 31 को वैसे ही रखिए, माइनस सीकेंट को मैं चेंज करता हूँ, सीकेंट 59 को मैं 90 माइनस 31 लिख देता हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा कोसिकेंट 31 एज इट इज। अब सीकेंट 90 माइनस थीटा होता है कोसिकेंट, कोसिकेंट थीटा, तो यहाँ पे कोसिकेंट थीटा यहाँ पे क्या है 31 डिग्रीज, तो ये दोनों कैंसिल होके जीरो आएगा ना, जीरो आएगा, तो आंसर विल बी जीरो, ठीक है। बहुत ही सिंपल सम था।